मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ के ओएसडी और करीबियों के ठिकानों पर IT की छापेमारी पर पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने कहा कि उन्हें इसके बारे में जानकारी नहीं है। जिन लोगों के यहां छापा मारा गया वही लोग इस बारे में जवाब देंगे। इतना ही नहीं, दिग्विजय सिंह ने कहा कि आयकर विभाग ने बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह और पूर्व सीएम शिवराज सिंह पर कार्रवाई की होती तो इससे ज्यादा मिलता।
दुर्भाग्य से मैं उस समय नहीं कर पाया और एक वर्ष के अंदर मुझे करनी थी। एक वर्ष परसों पूरे हो रहे हैं, इसलिए मैं परिक्रमा करने आया था।
माला बना दो ना सर।
और मेरा सौभाग्य है कि <clears throat> मुझे नर्मदा परिक्रमा के साथ साथ ओंकारेश्वर पर्वत के भी परिक्रमा करने का अवसर मिला। ये तीसरी बार मैं कर रहा था।
इनकम टैक्स के छापे डले हैं मुख्यमंत्री के जो निजी सचिव हैं और उनके जो परिवार के जो अन्य लोग हैं उनके, किस तरह से देखते हैं आप इस कार्रवाई को?
मुझे जानकारी ज़्यादा नहीं है, लेकिन जिन पर छापे पड़े वो जवाब देंगे।
9 करोड़ रुपए लगभग प्रवीण कक्कड़ जी के वहाँ से बीजेपी का आरोप है कि जो है चौकीदार को चोर बोलते थे, खुद ही के घर से चोर निकल रहे हैं।
मुझे जानकारी नहीं। मामा मामी के घर पर छापा पड़ता और अमित शाह के घर पर छापा पड़ता तो पता नहीं कितने मिलते, हजारों करोड़ मिलते।
उम्मीद है आपको कि इनके यहाँ भी करोड़ों रुपए मिल सकते हैं?
ऐसा माना जा रहा है कि चुनाव को लेके जो ये राशि है, चुनाव को
उम्मीद है आपको कि इनके यहाँ भी करोड़ों रुपए मिल सकते हैं ईडी को?
हिम्मत कौन करेगा?
इस
अरे साहब, पूर्व के दिनों में आप नर्मदा परिक्रमा करी थी जिस रोड से, वहाँ काफ़ी भ्रष्टाचार हुआ, क्या आप जांच करा पाए?
मोदी जी की सरकार कोई जानकारी मिलेगी तो बिल्कुल जांच कराएंगे,
आपने कहा कि हिम्मत कौन करेगा, तो क्या लगता है कि जांच एजेंसियां दबाव में काम कर रही है?
क्योंकि इनकी सरकार उनकी है ना, सरकार उनकी है ना। जिस दिन सरकार पलट जाएगी आप देखना क्या होता है।
क्या लगता है लोकसभा चुनाव में इसका जो है असर पड़ेगा? माना जाए बीजेपी का जो आरोप है कि चुनाव में पैसा यूज करना चाह रही थी कांग्रेस।
जैसे वो क्या करते हैं, भारतीय जनता पार्टी क्या बिना चुनाव के चुनाव लड़ती है? आप तो जानते हैं, बिना पैसे के चुनाव लड़ती है, बिना <clears throat> मैं कहूँगा कि हमसे तो वो 10 गुना ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं।
भोपाल में आपके सामने कोई एक कैंडिडेट नहीं मिल पा रहा है भाजपा को,
मध्य प्रदेश में कांग्रेस
मिल जाएगा, कौन बड़ी बात है।
लोकसभा चुनाव के बाद बीजेपी जो है दावा,
कितनी सीटें आ रही हैं सर?
हम तो 29 सीटों पे लड़ेंगे चुनाव।
लोकसभा चुनाव के बाद बीजेपी दावा कर रही है कि जो है सरकार गिर जाएंगी। क्या लगता है कुछ विधायक जो हैं,
ऐसा खरीद फरोख्त करने में लगे हुए हैं, सैकड़ों करोड़ रुपए खर्च करना चाहते हैं, लेकिन कांग्रेस का कोई विधायक, निर्दलीय विधायक और जो बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी के विधायक जो समर्थन दे रहे हैं वो कोई भी बिकाऊ नहीं है।
क्या लगता है कि क्या आंकलन है आपका
सर, पिछली बार आप आए थे तो आपने पावाखेड़ी में हम लोगों ने आपसे पूछा था नर्मदा नगर में इंदिरा जी की प्रतिमा जिसका अनावरण नहीं हुआ है, लेकिन अब आपकी ही सरकार आ गई है तो क्या अनावरण होगा?
बन निश्चित तौर पे होगा।
सर?
कब तक कुछ अंदाज?
क्या लगता है, क्या
भाई लोकसभा चुनाव की बात करेंगे,
अच्छा
क्या आकलन है आपका सर, कितने मतों से आप विजयी होंगे भोपाल सीट?
ये तो भोपाल की जनता पर निर्भर है ना।
भैया चुनाव।
अच्छा, एक बात और सुनो, असली बात। आज ओंकारेश्वर की परिक्रमा हम सब लोगों ने की है और सबसे अच्छी बात है कि दिग्विजय सिंह जी ने नंगे पैर की, जिसका वो प्रचार प्रसार नहीं करना चाहते थे, ना वो करना चाह रहे हैं।
थोड़ा सा
मुझे मेरा अंदर से बोला कि आपको जरूर जानकारी दें कि नंगे पैर परिक्रमा आजकल कोई नहीं करता।
निखिल जी एक सवाल।